Hello everyone, my name is Vansh Batra and I welcome you all to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम इंडियन एविडेंस एक्ट की वीडियो सीरीज कंटिन्यू करते हुए डिस्कस करेंगे section 4 of Indian Evidence Act, जो कि बात करता है may presume, shall presume and conclusive proof के बारे में। सो, जो ये सेक्शन 4 है इसमें हमको बेसिकली प्रिजम्पशंस के बारे में समझना होगा। जो प्रिजम्पशंस है, presumption of law, presumption of facts, ये प्रिजम्पशन जब हम समझेंगे तब जाके ये जो बेर एक्ट में may presume, shall presume, conclusive proof लिख रखा है, इसका हमको मतलब तब समझ आएगा। तो एक बार फिर भी हम बेर एक्ट लैंग्वेज देख लेते हैं, बेर एक्ट क्या कह रहे हैं। देखिए इसमें कहा गया है may presume. जब भी इस एक्ट में ये बोला जाएगा, इस एक्ट में प्रोवाइड किया जाएगा कि कोर्ट Presume कर सकता है एक फैक्ट, तो कोर्ट मान लेगा कि वो चीज़ प्रूव हो चुकी है, वो फैक्ट प्रूव हो चुका है, जब तक उसको डिस्प्रूव ना किया जाए, या फिर कोर्ट ये कहेगा कि प्रूफ लेके आओ इसका। दूसरा Shall Presume, जब भी ये लिखा जाएगा इस एक्ट में कि कोर्ट को Presume करना है, court shall presume a fact, तो कोर्ट ये मान लेगा कि ये फैक्ट प्रूव्ड है जब तक उसको डिस्प्रूव ना किया जाए। आगे Conclusive Proof में दे रखा है कि जब एक फैक्ट को ये बोल रखा है कि ये Conclusive Proof है किसी चीज़ का, तो कोर्ट वहाँ पर एविडेंस लेगी ही नहीं उसको डिस्प्रूव करने के लिए। सो ये बेर एक्ट लैंग्वेज देखी, इसको समझने के लिए हमको प्रिजम्पशंस के बारे में समझना पड़ेगा। प्रिजम्पशंस एंड प्रिजम्पशन की टाइप जब हम समझेंगे तब ये समझ आएगा। मतलब when court may presume और when court shall presume और या फिर कोई भी जो Conclusive Proof है, इसको समझने के लिए हम प्रिजम्पशंस के बारे में डिस्कस करते हैं। तो इंट्रोडक्शन देखते हैं इसका। देखिए हर एक फैक्ट, कोई भी फैक्ट है जिसके बेस पर पार्टी जजमेंट लेना चाहती है अपने फेवर में, पार्टी ये चाहती है कि मेरे फेवर में जजमेंट आए, तो वो जो फैक्ट है वो प्रूव्ड होना चाहिए। On the basis of which party to a proceeding want to take judgment must be proved. And कोई भी कोर्ट, जब भी कोर्ट डिसाइड कर रहा है केस को, तो कोर्ट उस फैक्ट पर भरोसा नहीं जता सकता, उस फैक्ट पर भरोसा नहीं दिखा सकता जो कि प्रूव्ड ना हुआ हो। वो प्रूव्ड भी कैसे होना चाहिए, जैसे कि एविडेंस एक्ट में रूल्स दे रखे हैं वैसे प्रूव्ड होना चाहिए, तब जाके कोर्ट मानेगा हाँ ये चीज़ एग्जिस्ट करती है। बट यहाँ पर साथ ही साथ एविडेंस एक्ट में कुछ ऐसे प्रोविजंस दिए हुए हैं जहाँ पर कोर्ट उन फैक्ट्स को भी कंसिडरेशन में ले सकता है, उनको भी, उन फैक्ट्स को भी सच मान सकता है जिनके लिए कोर्ट ने प्रूफ ना लिए हों। मतलब उन चीज़ों को भी ये मान सकता है कोर्ट कि ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, फैक्ट एग्जिस्ट करते हैं, जिन फैक्ट्स के लिए कोर्ट ने कोई भी प्रूफ ना लिया हो, उन चीज़ों को भी कोर्ट सच मान सकता है। कहने का यहाँ पर मतलब है कि कोर्ट उन सर्टेन थिंग्स को, उन फैक्ट्स को Presume कर सकता है। जो कोर्ट है कुछ फैक्ट्स का या फिर कुछ थिंग्स का अनुमान लगा सकता है एंड उन्हीं को प्रिजम्पशंस बोला जाता है। बिना प्रूफ लिए भी कोर्ट अगर मान रहा है किसी चीज़ को, वो प्रिजम्पशन है। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं हम प्रिजम्पशंस के। नाइट विल फॉलो डे, मतलब दिन के बाद रात होगी, ये एक प्रिजम्पशन है, ये एक अनुमान है जिसको कोर्ट मान लेगा, हाँ ये चीज़ तो होती ही है। समर विल फॉलो विंटर, सर्दियों के बाद गर्मी आएंगी या फिर गर्मियों के बाद सर्दियाँ आएंगी, ये भी एक प्रिजम्पशन है, एक तरीके का अनुमान है।
आगे death ensues from the mortal wound, ensues मतलब कि रिजल्ट, कोई गंभीर चोट किसी ने पहुंचाई है उससे डेथ कॉज हो सकती है, उससे मृत्यु हो सकती है। ठीक है, ये भी एक प्रिजम्पशन है, इस चीज़ का अनुमान लगा सकता है कोर्ट, हम भी अनुमान लगा सकते हैं किसी को गंभीर चोट लगी है उससे डेथ भी हो सकती है उसकी। नेक्स्ट प्रिजम्पशन, कोई एक पर्सन है इसका नाम राम है, राम की घड़ी चोरी हुई एंड वो जो घड़ी चोरी हुई है राम की, कुछ देर बाद, कुछ टाइम बाद वो शाम से रिकवर हुई, शाम के पास मिली। तो यहाँ पर क्या अनुमान लगाया जा सकता है, क्या प्रिजम्पशन हो सकती है कि शाम ने ही वो घड़ी चोरी करी है या फिर शाम ने किसी ना किसी से वो ली है। ये एक तरीके का प्रिजम्पशन है यहाँ पर। या फिर एक और प्रिजम्पशन का एग्जांपल लीजिए, एक लेटर मान लीजिए पोस्ट हुआ है, तो ये एक प्रिजम्पशन है जिसका वहाँ पे एड्रेस लिखा गया है, जो एड्रेस ही है उस तक ही वो लेटर पहुँचेगा। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं प्रिजम्पशन के, बेसिक प्रिजम्पशंस हैं ये, जिनका अनुमान लगाया जा सकता है, जिनके लिए कई बार प्रूफ्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, वो प्रिजम्पशंस हैं। प्रिजम्पशन की एक डेफिनेशन भी देखते हैं। In the law of evidence the presumption is an inference. Law of evidence में प्रिजम्पशन एक इन्फ्रेंस है, एक अनुमान है अफर्मेटिव या फिर नेगेटिव में कि कोई फैक्ट एग्जिस्ट करता है। अफर्मेटिव और नेगेटिव मतलब कि येस और नो, कि ये अनुमान लगाना कि हाँ ये फैक्ट एग्जिस्ट करता है या फिर नहीं ये फैक्ट एग्जिस्ट नहीं करता। एंड वो जो इन्फ्रेंस है वो अनुमान कौन लगाता है? By judicial tribunal, by process of probable reasoning. Judicial tribunal लगाता है बाय प्रोबेबल रीजनिंग, मतलब कि, अ, सोच कर, सोच कर जो अनुमान इन्फ्रेंस ड्रॉ किया जाता है जुडिशियल ट्रिब्यूनल से, वो प्रिजम्पशन है। तो इसके काइंड्स देखते हैं हम। There are three kinds of presumptions. First is presumption of fact, second is presumption of law and third is mixed presumption. Mixed presumption, uh, English law में यूज़ होता है, हम इंडियन लॉ में यूज़ नहीं होता, इसको डिस्कस नहीं करेंगे। तो मेनली दो प्रिजम्पशन है, presumption of fact and presumption of law, जो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि रिलेट करते हैं may presume, shall presume and conclusive proof से, जो सेक्शन 4 में दिया हुआ है। तो फर्स्ट जो basic presumption, presumption of fact के बारे में डिस्कस करते हैं। जो Presumption of fact है वो ऐसा इन्फ्रेंस होता है जो कि नेचुरली ड्रॉन किया जा सकता है, नेचर से जो हम इन्फ्रेंस ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर जो ह्यूमन माइंड सोच समझ कर कोई प्रिजम्पशन, कोई अनुमान लगा सकता है, वो Presumption of fact होते हैं। Presumption of fact के एग्जाम्पल सेक्शन 86, 87, 88, 90 एंड 114 जो Indian Evidence Act के, ये सब भी एग्जाम्पल्स Presumption of facts के हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे Presumption of facts के। And court may presume all these presumptions. Court के पास डिस्क्रिशन होती, कोर्ट के पास, कोर्ट की मर्जी होती है कि वो इस चीज़ को माने या फिर ना माने। क्या क्या एग्जाम्पल्स हैं? एक आदमी है, एक मैन है जिसके पास चोरी किया हुआ सामान मिला है, जैसे ही चोरी हुई उसके बाद उसके पास वो सामान मिला है, तो यहाँ पर कोर्ट Presume कर सकती है, court may presume the person is either the thief, कि वो पर्सन चोर है या फिर उसने किसी और से सामान लिया जिसने उस सामान को चोरी किया था। दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पर the court may presume that, court ये Presume कर सकती है कि अगर एक इंसान से कोई क्वेश्चन पूछा गया है एंड वो रिफ्यूज़ कर देता है, वो जो इंसान है उस क्वेश्चन का आंसर नहीं देता, तो यहाँ पर कोर्ट ये Presume कर सकती है कि वो इसलिए आंसर नहीं दे रहा क्योंकि वो जो उसका आंसर होगा उसके लिए अनफेवरेबल होगा। कोर्ट may presume कि वो इसलिए ही चुप है क्योंकि वो जो आंसर होगा उसके लिए अनफेवरेबल होगा। एक और प्रिजम्पशन हो सकती है, कोर्ट may presume that जब एक डॉक्यूमेंट जो कि 30 साल पुराना है कोर्ट में लेके आया जाता है तो उसमें जो सिग्नेचर होंगे, जो भी उसमें दूसरा पार्ट होगा उस डॉक्यूमेंट का, तो यहाँ पर उस डॉक्यूमेंट से रिलेटेड ये कोर्ट Presume कर सकती है, कोर्ट may presume that कि जो भी उसमें डॉक्यूमेंट में जिसके साइन है, जिसका नाम लिखा गया है, उसी ने वो डॉक्यूमेंट लिखा है। ये section 90 of Indian evidence act में इसके बारे में बात की गई है। तो ये तीन एग्जाम्पल देखे हमने, इन तीनों एग्जाम्पल से हमको दो पॉइंट समझ आते हैं। क्या? फर्स्ट तो ये, the court may presume these presumption of facts. Court may presume का मतलब कोर्ट के पास डिस्क्रिशन है, कोर्ट की मर्जी है कि वह मान भी सकती है एंड नहीं भी मान सकती। किसी के पास चोरी किया गया सामान मिला है तो कोर्ट ये Presume कर भी सकती है, मान भी सकती है कि उसी ने चोरी की होगी, एंड कोर्ट ये भी मान सकती है, ये भी Presume कर सकती है कि उसने चोरी नहीं की होगी। ये कोर्ट के डिस्क्रिशन पे है यहाँ पर। सेकंड यहाँ पर क्या बात पता चली, these presumption are always rebuttable. Rebuttable मतलब कि जिनके लिए एविडेंस दिए जा सकें, जिसको डिस्प्रूव करने के एविडेंस दिए जा सकें। मतलब कोर्ट ने अगर मान लिया कि उसी पर्सन ने चोरी करी है तो उस प्रिजम्पशन के अगेंस्ट में एविडेंस दिए जा सकते हैं। ये जो Presumption of fact है ये रिबटेबल प्रिजम्पशन है। तो ये हमने बात करी Presumption of fact के बारे में। ये बात ध्यान रखिए, जो Presumption of fact है वो may presume की कैटेगरी में आता है। सेक्शन 4 में जो may presume लिख रखा है ना कि कोर्ट may presume, तो जो may presume जो टर्म है वो Presumption of fact से रिलेट करती है। तो ये Presumption of fact हमने डिस्कस करा। नेक्स्ट है यहाँ पर presumption of law. Presumption of law क्या होता है? Presumption of law are such inference and beliefs which are established और assumed by law itself. मतलब ये जो Presumption of law है, ऐसे इन्फरेंस होते हैं, ऐसे अनुमान, ऐसे बिलीव होते हैं जो लॉ खुद एस्टैब्लिश करता है या फिर लॉ खुद एज्यूम करता है। कुछ ना कुछ प्रोविजंस एस्टैब्लिश हैं या फिर लॉ खुद एज्यूम करता है इस चीज़ को। जैसे Presumption of fact में तो क्या था, जो नेचर से डिराइव होते हैं, जो ह्यूमन माइंड से डिराइव होते हैं, पर यहाँ पे स्पेसिफिक प्रोविजंस है। Presumption of law के दो काइंड्स हैं। There are two kinds of presumption of law. First is rebuttable presumption of law and second is irrebuttable presumption of law, जिसको कंक्लूसिव प्रिजम्पशन भी बोलते हैं। तो पहले हम डिस्कस करते हैं रिबटेबल Presumption of law के बारे में। तो जो रिबटेबल Presumption of law है, ये जो सेक्शन 4 में Shall Presume की कैटेगरी में फॉल करती है। इसको देखते हैं हम ये क्या कह रहा है। Rebuttable presumption are certain presumption which is regarded as evidence of good quality. ये रिगार्ड किए जाते हैं, गुड क्वालिटी एविडेंस होते हैं। इसको कॉन्ट्रेरी प्रूव ना किया जाए तब तक ये प्रूव्ड ही माने जाते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं हम इसमें। इसमें फर्स्ट है, a child if born in a legal wedlock shall be presume to be legitimate. अगर एक चाइल्ड, एक बच्चा पैदा हुआ है शादी के दौरान, तो ये माना जाएगा, ये Presume किया जाएगा, it shall be presumed that कि वो जो बच्चा है वो लेजिटिमेट है, वो बच्चा जायज़ है।
And who question his legitimacy must prove it. And जो उसके लेजिटिमेसी पे सवाल उठा रहा है, ये कह रहा है कि बच्चा जायज़ नहीं है, लेजिटिमेट नहीं है, उस पर्सन को वहाँ पर प्रूफ देना पड़ेगा उसको डिस्प्रूव करने के लिए। सेक्शन 112 में प्रोविजन है, सेक्शन 112 Indian Evidence Act. तो यहाँ पर क्या है, court shall presume this fact. अगर कोई चाइल्ड पैदा हुआ है शादी के दौरान तो पहले कोर्ट मानेगा कि ये लेजिटिमेट ही है, जब तक उसके कॉन्ट्रेरी में या फिर जब तक उसके अपोजिट में कोई प्रूफ नहीं दिए जाएंगे, कोर्ट पहले यही मान के चलेगा कि ये बच्चा लेजिटिमेट है। यहाँ पर कोर्ट की डिस्क्रिप्शन नहीं है। दूसरा हम इसमें एग्जांपल देखें, where it is shown that soon before the death the woman had been subjected to cruelty और हैरेसमेंट। जहाँ पर ये दिख जाता है या फिर जहाँ पर ये देखा जाता है कि वुमन की डेथ से पहले उसके साथ क्रुएलिटी हो रही थी, उसको फिजिकल मेंटल टॉर्चर किया जा रहा था। किसके लिए क्रुएलिटी या फिर हरासमेंट हो रही थी? डाउरी के लिए। तो अगर ऐसा केस आता है तो कोर्ट वहाँ पर उस केस में ये Presume करेगा, कोर्ट Shall Presume कि एक्यूज ने ही, आरोपी ने ही डेथ कॉज करी है एंड आरोपी पे बर्डन होगा, अक्यूज पे बर्डन होगा कि वो उसके अगेंस्ट में प्रूफ लेकर आए। अक्यूज के ऊपर बर्डन होगा कि वो इस प्रिजम्पशन को रिबट करे, इसके अगेंस्ट में एविडेंस लेकर आए। Section 113 B Indian Evidence Act में आप देखेंगे यही सेम बात लिख रखी है। तो फर्स्ट इंस्टेंस में यहाँ पर कोर्ट ये Presume करेगा कि अक्यूज ने डेथ कॉज करी है, कोर्ट Shall Presume. इसके अलावा एग्जाम्पल है कि सेक्शन 79 से 85, सेक्शन 89, 105 ये आप जब पढ़ेंगे, इन सेक्शंस में जो भी फैक्ट्स दिए गए हैं court shall presume these facts. पहले इंस्टेंस में कोर्ट Presume करता है कि ये एग्जिस्ट करते हैं। तो ये एग्जाम्पल्स है रिबटेबल Presumption of law के। दो पॉइंट्स निकल कर आते हैं, court shall presume these rebuttable presumption of law, court presume करेगा, ये डिस्क्रिप्शन पर नहीं है कोर्ट की कि वो Presume करे या फिर ना करे। सेकंड क्या है, these are rebuttable, evidence can be given to disprove these presumption. ये रिबटेबल है, इनके अगेंस्ट में एविडेंस दिए जा सकते हैं। फर्स्ट इंस्टेंस में तो कोर्ट अनुमान लगा लेगा कि ये एग्जिस्ट करते हैं, पर इनके अगेंस्ट में एविडेंस दिए जा सकते हैं जिससे कोर्ट ये Presume कर ले कि ये फैक्ट या फिर ये चीज़ें एग्जिस्ट करती ही नहीं है। अब Presumption of law के सेकंड टाइप है irrebuttable presumption of law. Irrebuttable मतलब रिबटेबल से उल्टा, रिबटेबल जिसके अगेंस्ट में एविडेंस दिए जा सकते हैं, इररिबटेबल मतलब कि कंक्लूसिव प्रिजम्पशंस जो होती हैं, कुछ ऐसे अनुमान, कुछ ऐसे इन्फरेंस या फिर कुछ ऐसे प्रिजम्पशंस होते हैं जिनके अगेंस्ट में एविडेंस दिए ही नहीं जा सकते, उनको डिस्प्रूव किया ही नहीं जा सकता, वो इररिबटेबल Presumption of law है एंड ये Conclusive Proof की कैटेगरी में फॉल करते हैं। These are those legal rules which can not be ruled out by any evidence. कुछ एग्जाम्पल्स हैं इसके, जैसे कि सेक्शन 82 ऑफ इंडियन पीनल कोड, उसमें साफ साफ लिख रखा है कि nothing is an offence which is done by a child under 7 year of age. मतलब कोई भी चीज़ ऑफेंस नहीं है, कोई भी चीज़ अपराध नहीं है जो 7 साल से कम का बच्चा जिस चीज़ को अगर कर दे वो ऑफेंस होती ही नहीं है। मतलब 7 साल से कम का बच्चा किसी भी चीज़ को अगर कर दे, कोई भी चीज़ वो कर दे तो वो ऑफेंस मानी ही नहीं जाती। ये माना जाता है कि वो कैपेबल ही नहीं है कमिट करने की कोई भी क्राइम, इतना माइंड उसका डेवलप ही नहीं हुआ है।
तो उसके लिए कोई भी पार्टी एविडेंस नहीं दे सकती इस चीज़ को डिस्प्रूव करने के लिए। मतलब सात साल से कम का बच्चा कोई भी एक्ट कर दे, अगर वो ऑफेंस है, ऑफेंस तो माना ही नहीं जाता वो, तो जब ऑफेंस ही नहीं माना जाता उसको डिस्प्रूव या फिर प्रूव क्या करोगे आप? तो ये एक एग्जाम्पल है इररिबटेबल प्रिजम्पशन ऑफ लॉ का, इसके अगेंस्ट में एविडेंस दिए ही नहीं जा सकते। कुछ और एग्जाम्पल्स है इसमें। सेकंड सेक्शन 113 जब आप पढ़ेंगे इंडियन एविडेंस एक्ट और रूल्स पढ़ेंगे एस्टोपल के, उसमें कुछ एग्जाम्पल्स है जो इररिबटेबल प्रिजम्पशन ऑफ लॉ से रिलेटेड है। तो ये जो इररिबटेबल प्रिजम्पशन ऑफ लॉ है, जो सेक्शन 4 में Conclusive Proof लिखा गया है, उसकी कैटेगरी में ये फॉल होता है। सो Presumption of fact देखा, फिर Presumption of law देखे, उसके दोनों टाइप्स देख लिए। अब डायरेक्ट लैंग्वेज पर आ जाते हैं ताकि इन चीज़ों को हम आपस में कनेक्ट करके देख लें, फिर ये टॉपिक हमारा एंड हो जाएगा। लास्ट में presumption of law and presumption of fact के डिफरेंस के बारे में बात करेंगे। So first may presume whenever it is provided by the act, the court may presume. जब भी ये प्रोवाइड किया जाएगा कि कोर्ट Presume कर सकती है, तो कोर्ट मान लेगी कि वो चीज़ प्रूव्ड है या फिर उसके प्रूफ के लिए बोल देगी कि प्रूफ लेकर आओ। ये जो may presume है ये रिलेट करता है Presumption of fact से। इसके कुछ एग्जांपल्स है सेक्शन 86, 87, 88, 90 एंड 114। वहाँ पे आप जब इंडियन एविडेंस एक्ट के सेक्शंस देखेंगे वहाँ पे आप देखेंगे कि लिख रखा है court may presume these facts. जो भी इन सेक्शंस में फैक्ट्स बताए गए हैं उनको कोर्ट Presume कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता, कोर्ट की डिस्क्रिशन होती है। कुछ एग्जाम्पल भी इससे रिलेटेड हमने डिस्कस करे थे कि अगर एक चोरी किया हुआ सामान एक, एक पर्सन के पास मिलता है, जो सेक्शन 114 में आप यही वाला एग्जाम्पल देखेंगे, या फिर कोई पर्सन मना कर देता है आंसर करने के, तो कोर्ट ये Presume कर सकती है कि वो आंसर उसके अनफेवरेबल होगा उसके लिए। ये सेक्शन 114 का एग्जाम्पल है। और जो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड एग्जाम्पल है वो सेक्शन 90 में हमने डिस्कस करा था। नेक्स्ट आता है इसमें Shall Presume. जब भी इस एक्ट में लिखा गया कि कोर्ट Shall Presume, तो कोर्ट उसको प्रूव्ड ही मानेगी जब तक उसको डिस्प्रूव ना किया जाए। इसको हम रिलेट कर सकते हैं रिबटेबल Presumption of law से, जिसके एग्जांपल है सेक्शन 79 से लेकर 85, फिर section 89, section 105 and 113 B Indian evidence act के जब ये सेक्शंस आप देखेंगे तो वहाँ लिख रखा है court shall presume these facts. कुछ एग्जांपल्स थे कि अगर एक चाइल्ड बोर्न होता है वेडलॉक में शादी के दौरान, तो ये माना जाएगा कि वो लेजिटिमेट है। कोर्ट Shall Presume, कोर्ट इस चीज़ को Presume करेगी जब तक उसको डिस्प्रूव ना किया जाए। एक और एग्जाम्पल था जो इसमें डाउरी डेथ से रिलेटेड है। आगे Conclusive Proof, जब ये एक्ट इंडियन एविडेंस एक्ट किसी चीज़ को, किसी फैक्ट को किसी दूसरे चीज़ का Conclusive Proof डिक्लेयर करेगा, then court shall not allow the evidence to be given for the purpose of disproving it. Court allow ही नहीं करेगा इस चीज़ के लिए एविडेंस देने के लिए, इसके अगेंस्ट एविडेंस देने के लिए, क्योंकि वो Conclusive Proof है, इस चीज़ को, इस फैक्ट को डिस्प्रूव किया ही नहीं जा सकता। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हमने सेक्शन 82 जैसे कि डिस्कस करा था, 7 साल से कम का बच्चा कोई क्राइम करे वो उसके लिए प्रूफ दिया ही नहीं जाता। इसके अलावा सेक्शन 113 इंडियन एविडेंस एक्ट, वो भी Conclusive Proof का एक एग्जाम्पल है। इसके अलावा सेक्शन 115 से लेकर 117 में एस्टोपल के प्रोविजंस में भी कई ऐसे प्रोविजंस हैं जो Conclusive Proof से रिलेटेड है। ठीक है, तो ये रिलेट करके हमने पढ़ लिया आपस में presumption of law and presumption of facts को may presume, shall presume and conclusive proof से। लास्ट में इनके बीच में presumption of fact and presumption of law के बीच में डिफरेंस देख लेते हैं। देखिए, presumption of fact and presumption of law. Presumption of fact जो है लॉजिक और ह्यूमन एक्सपीरियंस पे बेस होता है।
जैसे कि दिन के बाद रात होगी, या फिर एक के पास चोरी किया सामान मिला तो शायद उसी ने चोरी किया हो, या फिर कोई चुप है इसलिए चुप है कि उसके लिए गलत होगा आंसर देना। ये सब चीज़ें ही ह्यूमन एक्सपीरियंस से ड्रॉ कर सकते हैं, ह्यूमन माइंड ड्रॉ कर सकता है। तो Presumption of law है वो लॉ के प्रोविजंस पे बेस होते हैं, जो सेक्शन मैंने डिस्कस करे इससे रिलेटेड। सेकेंड है presumption of fact is always rebuttable. जो Presumption of fact होता है वो हमेशा उसके अगेंस्ट में एविडेंस दिए जा सकते हैं उसको डिस्प्रूव करने के लिए। वहीं Presumption of law है इज़ कंक्लूसिव, वो कंक्लूसिव होता है जब तक उसको रिबट ना किया जाए। Third, the position of presumption of fact is uncertain and transitory. जो Presumption of fact होते हैं वो अनसर्टेन एंड ट्रांजिटरी मतलब कि टेम्प्रेरी होते हैं। जो Presumption of fact है जो हमने अभी डिस्कस करे एग्जाम्पल्स के साथ, उनकी एग्जिस्टेंस सर्टेन होती नहीं है, दे आर अनसर्टेन। वही presumption of law certain and uniform. Fourth, the court can ignore presumption of fact however strong it is. कितना भी स्ट्रॉन्ग हो Presumption of fact, कोर्ट उस चीज़ को इग्नोर भी कर सकती है because it's on the discretion of the court. वहीं जो Presumption of law है, court can not ignore the presumption of law. Presumption of law को कोर्ट इग्नोर नहीं कर सकती। लास्ट जो अब तक हम डिस्कस करते आए हैं, कोर्ट अपना डिस्क्रिशन एक्सरसाइज कर सकती है Presumption of fact को ड्रॉ करते हुए। वहीं जो Presumption of law है, it is mandatory for court, court अब is bound to draw the presumption of law. Presumption of law में कोर्ट के पास डिस्क्रिशन नहीं होती, कोर्ट बाउंड होता है। सो, इनके बीच में डिफरेंस हुआ। सेक्शन 4 यहाँ पर कंप्लीट होता है, सभी प्रिजम्पशंस के बारे में डिस्कस करा हमने। सो होप सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए law by vansh batra YouTube channel को, और भी लॉ टॉपिक्स से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। एविडेंस एक्ट से रिलेटेड और वीडियोस देखनी है, एविडेंस एक्ट की PLAYLIST का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यही था आज के लिए, that was it for today, have a nice day.